मेरे प्रिय दोस्तों नमस्कार, आज फिर से ITI GYAN TUBE में आपको स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने आपको एंटी फ्रिक्शन bearing के टाइप्स जो, जो रोलर bearing के टाइप्स होता है उसके बारे में अच्छी तरह हम लोग जानेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने बॉल bearing के टाइप्स को एंटी फ्रिक्शन bearing के ही टाइप्स होता है बॉल bearing, उसके बारे में हम लोग अच्छी तरह जाने थे। और उससे जानने से पहले हम लोग जानेंगे पहले इस वीडियो को जो स्टार्टिंग से स्टार्टिंग में ही आपको कौन-कौन से आपको bearing chapter में कौन-कौन से स्टूडेंट ने आपको, अ, इस कमेंट किया है और उस कमेंट को हम अच्छी तरह जवाब देंगे, ठीक है। उसको अच्छी तरह हम लोग को स्टडी कर लेना है और उसको बाद हम लोग आ जाएंगे रोलर bearing के टाइप्स पर, ठीक है। तो चलिए हम लोग समझते हैं पहले आपको इस वीडियो, इस वीडियो के स्टार्ट करने से पहले, ठीक है, जो कमेंट को स्टार्ट करने से पहले या वीडियो के स्टार्ट करने से पहले आपको इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप इसका लाभ उठाएं। चलिए हम लोग आते हैं इस वीडियो को देखते हैं अच्छी तरह। जैसे, अ, इस वीडियो में पहले हम लोग देखते हैं कि कमेंट जो है ना कौन सा लड़का किया। जैसे देखिए पहला जो कमेंट है आपको देखेंगे कि कमेंट जो पहला है कि जिस, अ, आपको सत्यार्थी जो ठाकुर का कमेंट है, ठीक है, सत्यार्थी ठाकुर का कमेंट है कि आपका दोनों का उपयोग कहाँ कहाँ है। देखिए उसके कमेंट उस, अ, लड़का को कमेंट जो करना था कि आपको roller bearing and ball bearing का उपयोग कहाँ कहाँ है, इस तरह से कमेंट करना चाहिए था। लेकिन चलिए खैर उस वक्त, अ, किया कि आपको दोनों का उपयोग कहाँ कहाँ है, ठीक है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि आपको ball roller bearing and ball bearing के बारे में यह प्रश्न पूछ रहा है। तो आपको जान लीजिए कि एंटी फ्रिक्शन bearing जो होता है कि आपको, अ, इसमें अधिक गति है ना और कम लोड के लिए होता है, लेकिन एंटी फ्रिक्शन bearing दो प्रकार का होता है, है ना। एंटी फ्रिक्शन bearing आपको दो प्रकार का होता है, जो roller bearing and ball bearing. तो उसमें रोलर bearing जो होता है आपको बॉल bearing के अपेक्षा अधिक भार के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है। जो आप ध्यान देंगे कि बॉल bearing के अपेक्षा रोलर bearing आपको अधिक भार के लिए उपयोग किया जाता है और बॉल bearing रोलर bearing के अपेक्षा कम भार के लिए उपयोग किया जाता है। आपको दोनों अधिक गति पे आपको चलाया जाता है, ठीक है। लेकिन उसमें ball bearing and roller bearing में दोनों में सबसे अधिक भार पर आपको रोलर bearing का प्रयोग किया जाता है, है ना, और कम भार के लिए आपको बॉल bearing का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो आपको देख लिए कि सत्यार्थी ठाकुर का जो कमेंट था इसके अनुसार इसका जवाब यही है कि आपको ball bearing anti ball bearing and roller bearing में दोनों में बॉल bearing रोलर bearing की अपेक्षा आपको कम भार के लिए उसका प्रयोग किया जाता है और रोलर bearing का प्रयोग बॉल bearing की अपेक्षा अधिक भार के लिए प्रयोग किया जाता है, क्योंकि रोलर bearing का कंटेक्ट एरिया आपको क्या होता है, रोलर bearing के कंटेक्ट एरिया बॉल bearing की अपेक्षा आपको ज़्यादा होता है, इसी कारण आपको अधिक भार के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग समझ लिए कि आपको कैसे बॉल bearing का उपयोग कहाँ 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 होता है रोलर bearing के एंड बॉल bearing के। देखिए अब दूसरे अभिषेक पाल, अभिषेक पाल का आपको कमेंट है कि अभिषेक पाल का कमेंट है कि रोलर bearing में दी, दो लाइनें हैं तो डबल bearing है, ठीक है, और अगर वही तीन लाइनें में रोलर बना हो तो वह उसको क्या कहते हैं। ठीक है, अब देखिए आपको पता होना चाहिए, बहुत ही जो कॉमन सवाल या पूछा है, जैसे क्या कॉमन सवाल पूछ दिया है, देखिए कि इसमें रोलर bearing में दो लाइनें हैं, तो बता चुके हैं कि आपको सिंगल रो में यदि बॉल एलिमेंट्स हो या रोलर एलिमेंट्स हो तो सिंगल रो बॉल bearing कहेंगे, डबल रो में हो तो डबल रो बॉल bearing कहेंगे। लेकिन अभी तक तो सिंगल रो और डबल रो मशीनों में अभी तक प्रयोग किया जाता है। यदि आवश्यकता अनुसार यदि कोई मशीन ऐसा बने जिसमें bearing का उपयोग यदि डबल ट्रिपल रो में हो, है ना, यदि ट्रिपल रो में हो, तीन लाइन, तीन लाइनें में हो तो वह बिल्कुल ट्रिपल रो बॉल bearing कहाएगा, कहा जाएगा। ठीक है, तो ये ऐसे सवाल जो है पता नहीं क्यों आप पूछते हैं। इस सवाल इस तरह से पूछा नहीं जाता है कि आपको यदि अभी सवाल में है कि सवाल में ही आपको जवाब है कि सिंगल रो में है तो single row ball bearing, double row में है तो डबल रो बॉल bearing, यदि ट्रिपल रो में है तो ट्रिपल रो बॉल bearing, है कि नहीं। लेकिन ट्रिपल रो बॉल bearing होता नहीं है, आपको सिंगल रो और डबल रो में आपको अभी तक मशीन में प्रयोग किया जाता है। लेकिन ट्रिपल रो यदि आवश्यकता अनुसार कोई मशीन बना और ट्रिपल रो के लिए वो आवश्यकता हो उससे बॉल bearing का, ठीक है, तो वह ट्रिपल रो बॉल bearing कहेंगे उसको। ठीक है, इसमें आपको एकदम कॉमन मतलब समझिए आपको क्वेश्चन है, इसमें पूछने के लायक है नहीं क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट है आपको रोहित कुमार क्या पूछ रहा है, ध्यान देंगे कि रोलर, रोलर किस Metal का बना होता है। हाँ, ये सवाल बहुत ही अच्छा पूछा है। ठीक है, जो रोहित कुमार पूछ रहा है कि रोलर किस Metal का बना होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि रोलर जो होता है, रोलर रोलिंग एलिमेंट्स उसको कह सकते हैं, है ना, बॉल एलिमेंट्स या रोलिंग एलिमेंट्स। ठीक है, तो उसमें क्रोमियम स्टील या क्रोम निकल स्टील, है ना, उसका बना होता है। ठीक है, क्रोमियम स्टील या निकल क्रोमियम स्टील का बना होता है क्या, रोलर। ठीक है, उसको बाद आपको शिवा यादव पूछ रहा है प्रश्न, शिवा यादव पूछ रहा है कि sir self, self aligning and adjustable bearing में, ठीक है, self aligning bearing and adjustable slide bearing में, ठीक है, आपको कह रहा है कि वह कौन से धातु का बना होता है। सर कह रहा है कि sir self aligning, self अलाइनिंग आपको bearing and adjustable slide bearing में आपको दोनों कौन से धातु के बना होता है, ठीक है। तो कौन से धातु का बना होता है, तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि धातु के जो जहां तक बात करते हैं हम लोग, ठीक है, तो यह आपको फ्रिक्शन bearing के में आ जाते हैं, ठीक है। ऐसे एंटी फ्रिक्शन bearing तो आप जान रहे हैं कि ऐसे आपको एलॉय स्टील या अन्य समझिए किसी धातु के भी बनती है वो भी, ठीक है। लेकिन आपको फ्रिक्शन bearing में यह आपको आ जाता है, जैसे self self aligning bush bearing हो गया, ठीक है, और एडजस्टेबल स्लाइड बुश bearing हो गया। तो इस तरह से bearing जो बना होता है वह आपको जैसे कास्ट आयरन का बनता है, गन Metal के भी बनता है, उसके कुछ पार्ट्स जो होते हैं जैसे पित्तल के भी बनता है, ब्रास का होता है, ब्रोंज का होता है, व्हाइट Metal का होता है, बेबिट Metal का होता है, यानी एलॉय स्टील का बनता है। तो ये सभी इत्यादि धातु के आपको bearing बनते हैं, जिसमें एलॉय स्टील जो होगा जो एंटी फ्रिक्शन bearing में आ जाएगा, और फ्रिक्शन bearing में जैसे कास्ट आयरन है ना, और उसमें आपको मुख्य रूप से कास्ट आयरन होता है, ऐसे गन Metal, ब्रास, ब्रॉन्ज, ठीक है, व्हाइट Metal, बेबिट Metal, ये सभी का आपको बनता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको bearing का समझिए कि आपको टाइप्स होता है। तो इस तरह से आपको सवाल किए, ठीक है, आपको कमेंट का इसका जवाब हुआ। और नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, आपको bearing के ही टाइप्स जो होता है, आपको एंटी फ्रिक्शन bearing के टाइप्स जो होता है, रोलर bearing के कौन कौन से टाइप्स होते हैं और उसके बारे में हम लोग अच्छी तरह जानते हैं, ठीक है। आपको कौन कौन से होते हैं और उसको बारीकी से विस्तार से हम लोग समझते हैं। जैसे देखिए आपको यहाँ नोट कर चुके हैं आपको रोलर bearing के टाइप्स, ठीक है। इस रोलर bearing के टाइप्स में आप नोट कर चुके हैं, उसको गौर करेंगे कि आपको टाइप्स ऑफ रोलर bearing में आपको नोट कर चुके हैं कि cylindrical rollers bearing, ठीक है, barrel roller bearing, needle roller bearing और Teper rollers bearing. ऐसे पिछले वीडियो में हम लोगों ने आपको इसके टाइप्स के बारे में सभी को नोट करा चुके हैं, लेकिन आपको इस सभी bearing के बारे में अच्छी तरह हम लोग समझ लेंगे और उसको बाद हम लोग आपको भार के अनुसार bearing जो होता है उसके बारे में हम लोग जानते हैं। चलिए आते हैं, देखिए ध्यान देंगे इस bearing पे। जैसे पहले आप यहाँ ध्यान देंगे कि यह bearing जो होता है, इसको गौर करेंगे कि यह bearing जो होता है आपको, ठीक है, तो यह cylindrical rollers bearing है, ठीक है, और यह cylindrical rollers bearing जो होता है क्या है इसके बारे में। तो cylindrical rollers bearing जो होता है कि रोलर एलिमेंट्स जो होता है, ठीक है, आपको ball ball bearing and roller bearing के बारे में अच्छी तरह हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन अब cylindrical रोलर के bearing के बारे में हम लोग अच्छी तरह समझते हैं कि जो cylindrical rollers bearing जो होता है उसके रोलिंग एलिमेंट्स जो होता है प्लेन cylindrical होता है। जैसे कि चित्र द्वारा उस रोलिंग एलिमेंट्स को सभी को टाइप्स को, रोलिंग रोलिंग एलिमेंट्स को चित्र द्वारा हम लोग समझते चलेंगे। जैसे कि आप यहाँ देखेंगे चित्र, ठीक है, इसके चित्र आप देख लीजिए कि cylindrical का, कि आपको इस प्रकार से पूरे आपको cylindrical प्लेन में रहेगा, ठीक है। अर्थात इसमें कहने का मतलब है कि आपको इसमें कोई समझिए कि से टेपर या समझिए कि से बेलनाकार, बेलनाकार तो है ही, लेकिन आपको समझिए कि से एक ढोलक की आकृति में या समझिए कि आपको टेपर की आकृति में इस प्रकार से नहीं है, इसमें आपको एक डायरेक्ट बेलनाकार रूप में होता है। तो ऐसे जो cylindrical रूप में बेलनाकार रूप में होता है तो cylindrical रोलर bearing कहते हैं इसको। जिस जिस bearing का रोलिंग एलिमेंट्स आपको प्लेन cylindrical होता है उस bearing को cylindrical रोलर bearing कहते हैं, ठीक है। और इस cylindrical रोलर bearing जो होता है इसके बारे में हम लोग अच्छी तरह क्या पता होना चाहिए कि यह आपको अन्य bearing के अपेक्षा जो जैसे रोलर bearing में ही आपको अन्य bearing जो होता है उस bearing के अपेक्षा आपको भारी भारी कामों में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। किसका? आपको cylindrical रोलर bearing के, जैसे कि आपको चार टाइप देखे हुए देख रहे हैं आप इस रोलर bearing में, तो चार टाइप में आपको सभी में जो यह cylindrical रोलर bearing जो होता है, cylindrical रोलर bearing जो होता है यह आपको भारी कामों में उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो यह bearing के बारे में आप समझ गए। जैसे bearing के आपको चित्र हम बताए थे आपको पिछले वीडियो में, ठीक है, और उस bearing में आपको कैसे आपको डबल रो में और सिंगल रो में आपको बताए थे जो बना होता है, ठीक है। तो इस इसमें सिर्फ समझना है उसके बारे में कि रोलर एलिमेंट्स के आधार पर आपको एंटी फ्रिक्शन bearing में जो रोलर bearing के टाइप्स होता है उसको टाइप्स बना दिया है, ठीक है। तो उसी के आधार पर हमको उसको समझना है। तो उसके बाद देखते हैं कि आप यहाँ आपको रोलर bearing के बारे में समझ गए। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं आपको barrel bearing, ठीक है, जो बैरल बैरल रोलर bearing के बारे में। तो बैरल रोलर bearing के टाइप्स में जो आप बैरल रोलर bearing के जो इसको जो बोलते हैं आपको इसका दूसरा नाम जो होता है बैरल रोलर bearing के दूसरा नाम आपको सेल्फ अलाइनिंग रोलर bearing कहते हैं, इसको सेल्फ अलाइनिंग रोलर bearing कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको समझेंगे कि क्या है कि तो यह देखिए बैरल रोलर, बैरल रोलर मतलब बैरल की आकृति में, अर्थात एक ढोलक नुमा आकृति में उस जिस bearing का आपको बॉल एलिमेंट्स, रोलर एलिमेंट्स आपको ढोलक के आकृति में बना होता है, जैसे कि बीच की व्यास आपको अधिक और साइड का व्यास आपको कम, तो वैसे bearing को जो वैसे bearing को हम बोलते हैं कि बैरल bearing या बैरल रोलर bearing कहते हैं। जैसे कि इसके रोलिंग एलिमेंट्स के देख लीजिए थोड़ा सा, इसके रोलिंग एलिमेंट्स आपको इस प्रकार से होता है, ठीक है, इस प्रकार से आपको रोलिंग एलिमेंट्स होता है, ठीक है। और इस रोलिंग एलिमेंट्स में जैसे एक ढोलक के आकार की आपको बीच का जो देख रहे हैं व्यास है ना, बीच के व्यास आपको अधिक होता है, ठीक है। जो आप देख रहे हैं क्या है, अधिक है, बीच के व्यास आपको अधिक है और इसमें आपको क्या है, यह आपको कम है, ठीक है, और ये भी कम है। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि बैरल, यह बैरल बन रहा है, एक प्रकार क्या है, बैरल बन रहा है। तो यह बैरल आपको barrel roller bearing है या self aligning, self aligning roller bearing कहते हैं। देखिए self roll, self aligning roller bearing क्यों कहते हैं कि आपको यह बैरल या ढोलकनुमा आकृति में जब बनता है आपको उसका रोलर एलिमेंट्स barrel bearing का, तो यह ऑटोमेटिक सेल्फ, सेल्फ अलाइनिंग में आ जाता है। अर्थात कहने का मतलब है कि जब यह आपको काम करता है, ठीक है, जब वह गति करता है तो फिर अपनी गति को, गति होने पर आपको अपने स्थिति को बदलता है और स्थिति को बदलने के बाद फिर अपनी स्थिति में जब आपको कोई भी वाहन या कुछ आपको रुकता है, कोई मशीन रुकता है, तो मशीन रुकने के बाद वो ऑटोमेटिक अपनी स्थिति में आ जाता है, मतलब सेल्फ अलाइनिंग होते रहता है, ठीक है, क्योंकि इसकी आकृति उस प्रकार से है जो केज से आपको बाहर नहीं जाने के देता है और केज के अंदर ही रहता है। सभी bearing के रोलिंग एलिमेंट्स या बॉल एलिमेंट्स केज के अंदर ही रहता है, लेकिन एक इसका जो बनावट है जो ऑटोमेटिक सेल्फ अलाइनिंग हो जाता है, अर्थात अपने स्थिति में ऑटोमेटिक आ जाता है, है ना। तो इस तरह से आपको हम समझ गए कि बॉल bearing में जैसे रोलर bearing में barrel roller bearing and self aligning roller bearing, आपको barrel roller bearing का दूसरा नाम सेल्फ अलाइनिंग रोलर bearing होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम समझते हैं, हम लोग नेक्स्ट समझ, समझते हैं कि आपको नीडल, नीडल रोलर bearing के बारे में समझते हैं। देखिए नीडल रोलर, रोलर bearing के बारे में आपको मुख्य रूप से हम लोग को समझना है कि उसको थोड़ा चित्र बना लेते हैं और उसके बारे में हम लोग समझते हैं। जैसे कि आप यहाँ चित्र देखेंगे, यहाँ नीडल रोलर bearing का चित्र देखेंगे, जैसे कि आपको यहाँ ध्यान देंगे, यह एक सुईनुमा आकृति में यह बना होता है, सुईनुमा आकृति में बना होता है, जिसका व्यास जो होता है, इसका व्यास जो होता है, ठीक है, व्यास जो होगा वह दो एम एम से, दो एम एम से आपको दस एम एम इसका व्यास होता है, ठीक है। और इसका जो लंबाई जो होता है, ठीक है, नीडल bearing का आपको लंबाई जो हो जाएगा, आपको व्यास का, व्यास का हो जाता है आपको पाँच से दस गुना, पाँच से दस गुना आपको होता है, पाँच से दस गुना होता है आपको लंबाई, ठीक है। तो इसकी लंबाई दो एम एम से दस एम के बीच में आपको होती है, किसका, नीडल bearing का, ठीक है। नीडल bearing का आपको जो व्यास होता है दो से दस एम होता है और उस दो से दस एम एम के नीडल जो होता है लंब व्यास, उसके आपको पाँच से दस गुना आपकी लंबाई होता है, है ना। और इसका उपयोग जो होता है आपको जैसे एरोप्लेन के चाक में, ठीक है, जो पूरे सीध में आपको चलाने के लिए वाहन को या आपको समझिए एरोप्लेन को इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो नीडल bearing के बारे में समझ गए, मुख्य रूप से यह पॉइंट है, ठीक है, और इसके बारे में आप समझ गए, चित्र भी देख लिए, ठीक है। उसको बाद है नेक्स्ट हम आ जाते हैं आपको लास्ट जो bearing है इस वीडियो में, आप इस वीडियो का जो लास्ट bearing जो देख रहे हैं तो इसमें Teper roller bearing, ठीक है, जो रोलर bearing का टाइप से है आपको Teper roller bearing, तो यह रो, Teper roller bearing के बारे में थोड़ा सा आप चित्र उसको देख लीजिए, है ना। जो इसका जो बॉल एलिमेंट्स आपको टेपर होता है, इसका बॉल एलिमेंट्स जो होगा आपको टेपर होगा, तो उसके आप चित्र देख लीजिए जो किस प्रकार से आपको बना होता है। जैसे Teper roller bearing है तो चित्र आप देखेंगे कि इस प्रकार से होता है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि इस प्रकार से इसका व्यास जो आप देख रहे हैं कि एक साइड से व्यास आपको क्या होता है, आपको इसका व्यास और इसका व्यास दोनों में क्या है, अंतर है, मतलब एक यह टेपर होता है, मतलब इसका व्यास कम और इसका व्यास अधिक है, ठीक है। यह कम व्यास में है, कम व्यास, और यह अधिक व्यास, ठीक है, अधिक व्यास। ध्यान देंगे कि इस रूप से आपको क्या होता है, Teper roller bearing, जिस bearing का रोलिंग एलिमेंट्स जो होता है वह आपको टेपर में बना हुआ रहेगा, ठीक है। तो उस bearing को हम लोग क्या कहेंगे, आपको Teper roller bearing कहेंगे, ठीक है। जो यह जो bearing जो होता है, ध्यान देंगे कि शाफ्ट के समकोण, ठीक है, शाफ्ट के समकोण दबाव के साथ, ठीक है, और समांतर दबाव को भी सहन करता है, शाफ्ट के समकोण दबाव के साथ समांतर दबाव को भी सहन करता है आपको कौन से bearing, यह आपको Teper roller bearing. Taper roller bearing का आपको जो उपयोग किया जाता है ऑटोमोबाइल सेक्शन में किया जाता है, ठीक है। Taper roller bearing, taper roller bearing की आपको उपयोग जो किया जाता है आपको ऑटोमोबाइल सेक्शन में किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग समझ लिए कि आपको रोलर bearing जो एंटी फ्रिक्शन bearing के टाइप्स आपको होता है रोलर bearing, और रोलर bearing के टाइप्स कौन कौन से होते हैं इसके बारे में हम लोग अच्छी तरह समझ गए, ठीक है, जो चार मुख्य रूप से होता है और इसके बारे में हम लोग अच्छी तरह समझ गए। आपको नेक्स्ट वीडियो में हम लोगों ने आपको जानेंगे कि आपको भार के अनुसार कौन कौन से bearing होता है और वह आपको वीवीआई क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बनेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो को आप नहीं छोड़ेंगे। चलिए इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि नए वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप इसका लाभ उठाएं। Bye bye, take care.